दोस्तों, आप लोग किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, अवार्ड्स के दो तीन क्वेश्चन एग्ज़ाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। आज के इस वीडियो को दिसंबर के महीने में अपडेट कर दिया गया है। नवंबर के महीने में जितने भी लोगों को कोई भी अवार्ड्स दिया गया है, सारे क्वेश्चंस को इस वीडियो में इंक्लूड कर दिया गया है। और दोस्तों, इसका जो PDF है उसको टेलीग्राम से आप लोग डाउनलोड कर लेना। अब ये देखिए, awards and honour के क्वेश्चंस का हमने सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस होते हैं सेलेक्टेड वाले, उन्हीं क्वेश्चंस को इसमें इंक्लूड किया है और ये लगभग सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को मैंने लिस्ट के फॉर्मेट में बनाया सो that आप कम समय में सारा रिवीजन कर पाएँ। तो पहला देखो अवार्ड है कि हाल ही में global network of learning cities award 2021 किसको दिया गया है? तो आंसर हो जाएगा एक विंधम काउंसिल नाम से ऑर्गेनाइजेशन है, विंधम काउंसिल, इसको दिया गया है। कि किसी व्यक्ति को नहीं दिया गया है, एक ऑर्गेनाइजेशन है विंधम काउंसिल, उसको दिया गया है global network of learning cities award 2021। इसके बाद में दोस्तों अगला अवार्ड आता है माँ का, एम ए के ए, जिसका नाम है Maulana Abul Kalam Azad, M A K A trophy for the year of 2022 किसको दिया गया है? तो पंजाब यूनिवर्सिटी, चंडीगढ़ में स्थित पंजाब यूनिवर्सिटी को यह Maulana Abul Kalam Azad trophy for the year of 2020 प्रदान किया गया है। और इसको मैं लिख देता हूँ, मेरे हिसाब से ये जो क्वेश्चन है ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। इसके बाद में आता है कि हाल ही में प्रदान किए गए खेल रत्न पुरस्कार, ये जो खेल रत्न पुरस्कार है, हालांकि इसका नाम चेंज हो चुका है, मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न अवार्ड हो चुका है। कौन से क्रिकेटर को दिया गया है? तो आंसर हो जाएगा रोहित शर्मा को दिया गया है। रोहित शर्मा इसका राइट आंसर हो जाएगा और इसका नाम चेंज करके कर दिया गया है मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न पुरस्कार। इसके बाद में आता है कि जो आपका ध्यानचंद्र अवार्ड है for life time achievement in sports and games 2021, ये कितने लोगों को दिया गया है? देखिए किसको किसको दिया गया है ये चीज़ तो एग्जाम में पूछी जा रही थी, लेकिन अभी रिसेंट में कई एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चन देखे गए हैं कि वो कितने लोगों को दिया गया है, ये चीज़ भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो आंसर हो जाएगा पाँच लोगों को, पांच लोगों को Dhyanchand award for life time achievement in sports and games के लिए पांच लोगों को चुना गया है। अर्जुन पुरस्कार वर्ष 2021 के लिए कितने लोगों को दिया गया है? तो आंसर हो जाएगा कुल 35 लोगों को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अच्छा दोस्तों, आप लोगों से ये बताना चाहूँगा कि हमारे मंथली current affairs में नवंबर 2021 का जो मंथली PDF है उसको लॉन्च कर दिया गया है और उस पर इस बार अब तक का सबसे बड़ा डिस्काउंट, मतलब 80% का डिस्काउंट भी लगा दिया गया है।
लेकिन उसको खरीदने का तरीका चेंज हो गया है। इस बार पहली बार हमने अपने मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च कर दिया है। मोबाइल एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाकर उसमें सबसे पहले तो registration करें। उसके बाद में एक Section होगा Study Material वाला, वहाँ से जाकर आप हमारे मंथली PDF को purchase कर सकते हैं या हमारे और भी कोर्सेज जो लॉन्च होंगे हमारे ऐप पर ही आपको मिल जाएंगे। इसके बाद में क्वेश्चन आता है कि वर्ष 2021 का बुकर पुरस्कार, वर्ष 2021 का जो बुकर पुरस्कार है, सभी लोग जानते हैं, ये क्वेश्चन तो ऐसा हो ही नहीं सकता ना पूछा जाए, दिया गया है डैमन गलगट, डैमन गलगट। तो डैमन गलगट को वर्ष 2021 का बुकर पुरस्कार दिया गया है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कितने लोगों को दिया गया है? तो आंसर हो जाएगा कुल मिलाकर चार, बारह लोगों को, कुल मिलाकर बारह लोगों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया है। इसके बाद में एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, तेनजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार कि, कि वर्ष 2020 के लिए किसको दिया गया है? तो प्रियंका मोहिते को, प्रियंका मोहिते को दिया गया है तेनजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार प्रियंका मोहिते। इसके बाद में है honorary rank general of the Indian army किसको दिया गया है? तो किस देश के आ, मतलब सेना के प्रमुख को भारतीय सेना की तरफ से जनरल रैंक दिया गया है? तो आंसर हो जाएगा नेपाल देश के सेना के जो प्रमुख हैं उनको दिया गया है। इसके बाद में क्वेश्चन बनता है कि सत्रहवां kids rights international children's peace prize किसको दिया गया? तो विहान और नव अग्रवाल, विहान और नव अग्रवाल को सत्रहवां kids rights international children's peace prize 2021 प्रदान किया गया है। इसके बाद में आता है JCB prize for the literature 2021 किसको दिया गया है? एम मुकुंदन को दिया गया है और इसको भी मैं लिख देता हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। JCB prize for the literature जो है, JCB prize for the literature जो है ये एम मुकुंदन, मुकुंदन को दिया गया है, तो एम मुकुंदन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अभी हाल ही में आईसीसी का हॉल ऑफ फेम, आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में कितने लोगों को शामिल किया गया है? आंसर हो जाएगा तीन लोगों को शामिल किया गया है, महेला जयवर्धने, सॉन पोलाक और जेनेट ब्रिटिन, इन तीनों को आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। इसके बाद में क्वेश्चन आता है बारहवां मणिपुर राज्य पुरस्कार, बारहवां मणिपुर राज्य पुरस्कार बेरिंग थंगा, बेरिंग थंगा को दिया गया है। इसके बाद में आता है I double F I में Indian personality of the year पुरस्कार हेमा मालिनी और प्रसून जोशी को दिया गया है। क्या दिया गया है? I double F I में Indian personality of the year का जो अवार्ड है ये हेमा मालिनी और प्रसून जोशी को प्रदान किया गया है।
इसके बाद में आता है स्वच्छता सर्वेक्षण अवार्ड 2021 किसने प्रदान किए हैं? तो आंसर हो जाएगा रामनाथ कोविंद ने प्रदान किए हैं। इसके बाद में आता है जो बहत्तरवां नेशनल बुक अवार्ड था किसको दिया गया? तो जेनेट मोट, जैसन मोट, जैसन मोट को दिया गया है। और इसको मैं लिख देता हूँ वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बहत्तरवां नेशनल बुक अवार्ड है वो जैसन मोट को दिया गया है, तो जैसन मोट इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में आता है Tata literature live life time achievement award 2021 Anita Desai को दिया गया है। Tata literature live life time achievement award Anita Desai को दिया गया है। इसके बाद में आता है उसी Tata literature live poet laureate award ये दिया गया है आदिल जूसावाला को। इसके बाद में पूरे भारत का सबसे अच्छा समुद्री राज्य यानी कि बेस्ट मैरीन स्टेट किसे घोषित किया गया है? तो आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश को बेस्ट मैरीन अवार्ड घोषित किया गया है। Indira Gandhi peace prize 2021, Indira Gandhi peace prize 2021 किसको दिया गया है? आंसर हो जाएगा प्रथम नाम से एक एनजीओ, एक एनजीओ है और ये क्वेश्चन जो है ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जिसमें इंपॉर्टेंट बता दूं, समझो एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। इंदिरा गांधी पीस प्राइज 2021 जो है ये प्रथम नाम से एक एनजीओ को दिया गया है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में आता है इंटरनेशनल एमी अवार्ड, वर्ष 2021 का जो इंटरनेशनल एमी अवार्ड है ये कौन सा संस्करण था? तो ये उनचासवां संस्करण था, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा knighthood of Parle Guelfa 2021, part गोल गुएल्फा, पार्ट गुल्फा किसको दिया गया है? तो डॉक्टर एस के सोहन रॉय पहले ऐसे भारतीय बने हैं जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है, तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। अब दोस्तों आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि ऐसे क्वालिटी कंटेंट को अगर आप फॉलो करना चाहते हैं तो सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी मोबाइल एप्लीकेशन है, उसको download करें। वहाँ पर आपको इसका क्विज और PDF दोनों मिलेंगे। मंथली current affairs की PDF भी आप हमारे ऐप से ही download कर पाएंगे, ठीक है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ऐसे और क्वालिटी कंटेंट्स देखने के लिए। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है, ये क्वेश्चन मैं आपको नेम चेंज वाले टॉपिक का करवा रहा हूँ। इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। Thank you for watching this video.